नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, हम पढ़ रहे थे अपना BA 4th semester, ठीक है। लेट जाने के कारण कुछ प्रॉब्लम आ गई थी, ठीक है, इस वजह से आपकी वीडियो वहीं पर रुक गई थी। चलो कोई बात नहीं, अब फिर दोबारा बनाते हैं, ठीक है, और दोबारा स्टार्ट करते हैं। ये अपना है BA 4th semester और जिसमें हम पढ़ रहे हैं आपका political science, राजनीतिक विज्ञान। और राजनीतिक विज्ञान में हम पहुँच चुके हैं यूनिट नंबर कहाँ पर, आपको ये यूनिट नंबर भी बन ही चल रही है, और जिसमें हमारा पार्ट नंबर रहने वाला है। अब ये पार्ट आपका कौन सा हो जाता है, 4 हो जाता है, ठीक है। तो इसको कवर करते हैं फटाफट। हमने क्वेश्चन नंबर 17 तक देख लिया था। जिस किसी को पीडीएफ या फिर ऐप लिंक या फिर प्लेलिस्ट चाहिए, है ना, प्लेलिस्ट चाहिए तो आपको कहाँ जाना है, हमारी साइट Paper Hacker dot in पर आपको जाना है, ठीक है। वहाँ पर आपको सब कुछ अवेलेबल हमने कर रखा है, ठीक है। अब करते हैं स्टार्ट अपने क्वेश्चन के लिए। यहाँ देखा है किसने कहा कि संसार के समस्त प्राणियों में केवल मनुष्य ही सामाजिक जीवन व्यतीत कर सकता है। तो सामाजिक जीवन व्यतीत कर सकता है, इसका मतलब है ना, सामाजिक जीवन व्यतीत कैसे कर सकता है, है ना। तो आपको क्या उसकी किसी न किसी ने सेवा की होगी, तो सेवाइन, ऐसे आप इसको याद कर सकते हो। तो यहाँ हो जाएगा तुम्हारा सेवाइन ने। अगली बात करता है, यहाँ तक हमने क्वेश्चन पढ़ रखा था, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ देखेंगे लेटर फ्रॉम ए स्टोइक किसकी कृति है ये बताना है। लेटर फ्रॉम ए स्टोइक जो है वो कृति किसकी है ये आपको यहाँ पर बताना है। तो कैसे याद करेंगे, लेटर, लेटर कहते हैं संदेश आते हैं, वो गाना भी है। तो यहाँ पर आपको सेना देख लेना है, मतलब सेना है ना, तो सेने का कौन है जाएगा, सेने का, आराम से आपको ये याद हो जाएगा। अगले बात करते हैं दर्शन शास्त्र और राजनीतिक चिंतन का प्रथम प्रवर्तक कौन है। दर्शन शास्त्र और राजनीतिक चिंतन का प्रथम प्रवर्तक कौन है, तो वह हो जाता है प्लेटो। कौन हो जाएगा, प्लेटो आपको देखने को मिल जाते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट है। चिंता किससे है, प्लेटो, है ना। चलो अगले बात करते हैं, प्लेटो का जन्म कहाँ पर हुआ था ये बताना है। तो प्लेटो का जन्म जो हुआ था वो हुआ था एथेंस में। कहाँ हुआ था, एथेंस में हुआ था प्लेटो का जन्म, ठीक है। अगले बात करते हैं, यहाँ देखा है प्लेटो का वास्तविक नाम क्या था। तो प्लेटो का जो वास्तविक नाम था वो था तुम्हारा अरिस्टोक्लीज। कौन था, अरिस्टोक्लीज, ठीक है। अरिस्तो, अरिस्तो, अरिस्टोक्लीज यहाँ पर देखने को आपको मिल जाता है, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट है प्लेटो का वास्तविक नाम। और ये रहने वाला कहाँ का था, दो चीज़ें आपको बहुत बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है प्लेटो से संबंधित, ठीक है। तो आप ऐसे याद कर सकते हो, एथे है ना, एथे क्या है, एथे भी सामान रखा हुआ है उसको लूट लो, ऐसे इसको याद कर सकते हो, तो एथेंस आपको याद हो जाएगा। और बात करते हैं प्लेटो, किसी को लूटने की बात हो रही हो, किसी को लूट लोगे तो उसके रिश्ते कैसे हो जाएंगे, खराब हो जाएंगे। तो आपको यहाँ पर रिश्तों ऐसे इसको भी आप याद कर सकते हो, ठीक है। अगले बात करते हैं प्लेटो के गुरु कौन थे। भाई प्लेटो के गुरु मैंने अभी बताया था, कि जो बात करते हैं सिकंदर, है ना, हमने दो तीन के गुरु देखे थे। पहला देखा था हमने सिकंदर। सिकंदर के गुरु कौन हो जाते हैं? सिकंदर के गुरु हो जाते हैं अरस्तु। और अरस्तु के गुरु कौन हो जाते हैं? प्लेटो, ठीक है। और प्लेटो के गुरु कौन हो जाते हैं? तो आपको के हो जाते हैं सुकरात। कौन आते हैं? सुकरात। तो आपको के यहाँ पर जो प्लेटो के गुरु हो जाएंगे वो कौन हो जाएंगे? आपको के प्लेटो के जो गुरु हो जाएंगे, ठीक है, वह कौन हो जाएंगे? सुकरात हो जाएंगे, ठीक है। चलो अगले बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखा है तुम्हारा कन्फ्यूशियस। कौन सा? कन्फ्यूशियस के बाद अरस्तु सामान्य ज्ञान और मध्यम वर्ग का सबसे बड़ा प्रतिपादक है, ये किसने कहा था? तो बात करते हैं कन्फ्यूशियस के बाद, है ना, कन्फ्यूशियस जो था उसके बाद अरस्तु सामान्य ज्ञान और मध्यम वर्ग का सबसे बड़ा प्रतिपादक था, ये किसने कहा था? तो ये कहेंगे कैटलिन ने। किसने कहा था? कैटलिन ने ये बात कही थी, ठीक है। चलो तो अगले बढ़ते हैं, यहाँ देखा है या तो हम प्लेटो के अनुयायी हो सकते हैं या हम अरस्तु के, निम्न में से किसका कथन है? या तो हम प्लूटो के अनुयायी हो सकते हैं या तो फिर हम हो सकते हैं अरस्तु के। ये बात किसने कही थी? तो आपको या तो हम प्लूटो की तरफ जा सकते हैं या तो हम अरस्तु की तरफ जा सकते हैं, तो दो की तरफ जा सकते हैं। तो क्या हो सकते हैं भाई? मिक्स नहीं हो सकते। मिक्स मतलब मैक्सी, है ना, ऐसे इसको याद कर लेंगे। या तो हम प्लूटो के रहेंगे या तो हम रहेंगे अरस्तु के, मगर मिक्स नहीं होंगे। तो आपको हो जाएगा मैक्सी, बिल्कुल याद रहेगा। अगले बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ लिखा है रिपब्लिक मानव जीवन के दर्शन का नाटकीय रूप है, ये कथन किसका है? जो रिपब्लिक है, रिपब्लिक किसकी बुक है? आप कहोगे प्लूटो की है। किसकी है? प्लूटो की। रिपब्लिक मानव जीवन के दर्शन का नाटकीय रूप है, ये बात किसने कही थी, ये आपको यहां पर बता देना। तो ये बात किसने कही? ये बात कही थी नेटिल नेटल सिप ने। किसने की थी? नेटल सिप ने ये बात कही थी कि रिपब्लिक मानव जीवन के दर्शन का नाटकीय रूप है। ना से नाटक और ना से और आपको मिल जाएगा नेटल सिप। आराम से याद हो गया। अगले बढ़ते हैं। देखिए, मानसिक रोग को मानसिक औषधि द्वारा ही ठीक किया जा सकता है, यह कथन किसका है? जो मानसिक रोग होते हैं उनको मानसिक औषधि के द्वारा ही ठीक किया जा सकता है, यह कथन किसका है? तो यह कथन है प्लेटो का। किसका है? प्लेटो को है, ठीक है। चलो अगले बात करते हैं, प्लेटो का ये हो जाता है। ऐसे याद कर लो कि प्लेट जो होंगी वो गड़बड़ हो गई होंगी, है ना, तो औषधि से सही हो जाएंगी और सही हो जाएगा फिर वो। अगले बढ़ते हैं, यह देखेंगे प्लेटो के आदर्श राज्य में कौन सा वर्ग नहीं है, ये बताओ। तो प्लेटो का जो आदर्श राज्य है उसमें कौन सा वर्ग सम्मिलित नहीं है, ये पूछ रखा है। नहीं है आपको फोकस करना है। तो आपको के उत्पादक वर्ग बिल्कुल देखने को मिलेगा, सैनिक वर्ग देखने को मिलेगा, शासक वर्ग देखने को मिलेगा।
मगर पूंजीपति वर्ग ये बिल्कुल अलग आपको दिख रहा है यहाँ पर, और यही देखने को नहीं मिलने वाला, ठीक है। अगले बढ़ते हैं, यहाँ लिखा है राज्य मानव मस्तिष्क का ही व्यापक रूप है। ये वाक्य किसका है, ये किसने कहा है, ये बताना है। राज्य मानव मस्तिष्क का ही व्यापक रूप है, ये बात किसने कही थी? तो राज्य जो है वो मानव मस्तिष्क का एक व्यापक रूप है, ये बात कही थी किसने? प्लेटो ने कही थी। किसने कही थी? प्लेटो ने। अभी हमने मस्तिष्क के बारे में पढ़ा था, तो मस्तिष्क से हमने देखा था प्लूटो के बारे में, तो वहां से आप इसको हिंट बनाएंगे, ठीक है। अगली बात करते हैं, यहाँ देखा है अरस्तु के अनुसार विवाह के समय स्त्री की आयु कम से कम कितनी होती थी? तो अरस्तु ने क्या बताई थी कि 18 वर्ष बताई थी। कितनी? 18 वर्ष बताई थी अरस्तु ने। वेरी इंपॉर्टेंट है भाई। अगले बात करते हैं, व्यक्ति एक सामाजिक प्राणी है, किसने कहा? व्यक्ति जो है वो एक सामाजिक प्राणी है, ये बात किसने कही? तो आपको कि व्यक्ति कौन है? एक सामाजिक प्राणी है, समाज में रहने वाला एक प्राणी है, ये बात किसने कही? ये बात अरस्तु ने कही। किसने कही? ये बात कह दी अरस्तु ने भाई। अगले बात करते हैं, सिकंदर के गुरु कौन थे? अभी हमने पढ़ा था, सिकंदर के गुरु हो गए अरस्तु, अरस्तु के गुरु हो गए प्लेटो, प्लेटो के गुरु हो गए सुकरात। तो हमसे क्या पूछ रखा है? सिकंदर के गुरु। सिकंदर के कौन गुरु थे? आपको के अरस्तु हो जाते हैं सिकंदर के गुरु। हमने बहुत अच्छे प्रकार से इसको पढ़ रखा है। अगले बात करते हैं, राजनीतिक शास्त्र समस्त मानव जीवन के कल्याण का प्रतिपादन करने वाला शास्त्र या सर्वोच्च विज्ञान है, ये किसने कहा है? बताओ फटाफट आंसर क्या रहेगा। राजनीतिक शास्त्र समस्त मानव जीवन के कल्याण का प्रतिपादन करने वाला शास्त्र है, ये बात कह दी खुद अरस्तु ने। किसने? खुद अरस्तु ने कह दी, क्योंकि अरस्तु कौन है? आपको राजनीतिक शास्त्र के पितामह कहे जाते हैं। अगले बात कर लेते हैं, इसकी बात करते हैं, प्लेटो ने आदर्श राज्य में किसकी स्थापना की? अब प्लेटो की बात कर दी, प्लूटो ने आदर्श राज्य में किसकी स्थापना की? तो आप कहोगे इन्होंने की थी दार्शनिक राज्य की स्थापना। किसकी? दार्शनिक राज्य की स्थापना प्लेटो ने कर दी। अगले बात करते हैं, प्लेटो के अनुसार शिक्षा का क्या अर्थ है? तो प्लेटो के अनुसार शिक्षा का अर्थ है, शिक्षा वह साधन है जिसके द्वारा व्यक्ति अपने कर्तव्य या निस्वार्थ भाव से पालन कर का पालन करना सीख जाता है। प्लूटो ने के अनुसार शिक्षा का अर्थ क्या है? शिक्षा वह साधन है जिसके द्वारा व्यक्ति अपने कर्तव्य का निस्वार्थ भाव से पालन करना सीख जाता है, ठीक है, सीखता है। अगले बढ़ते हैं, प्लूटो के अनुसार शासक को होना चाहिए, जो प्लूटो है उसके अनुसार शासक को कैसा होना चाहिए ये आपको यहाँ पर बताना है। शासक कैसा होना चाहिए, जो आप पर राज कर रहा है वो कैसे होना चाहिए? वो विवेकशील होना चाहिए, उसके अंदर विवेक की क्षमता होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि भाई प्लूटो कैसे याद करोगे? प्लूटो मतलब लूटना। अब लूटने वाला है कोई, शासक को लिया लूट, तो उसमें क्या होना चाहिए भाई? धैर्य होना चाहिए, विवेक होना चाहिए। तो विवेकशील आप इस प्रकार से इसको याद कर सकते हो।
अगले बात करते हैं, शक्ति मनुष्य को भ्रष्ट करती है। जो शक्ति है, ताकत है, वो मनुष्य को क्या करती है? भ्रष्ट करती है। और पूर्ण शक्ति पूर्ण रूपेण भ्रष्ट करती है। जो पूर्ण शक्ति होती है वह पूर्ण रूपेण भ्रष्ट कर दे, भ्रष्ट कर देती है। ये किसने कहा है बताओ, ये कथन किसने कहे? तो ये कथन कहे थे एक्टन ने। किसने कहे थे? एक्टन ने कहे थे। तो उसमें एक्टन मतलब क्या कर सकते हैं? ओवर एक्टिंग है ना, ओवर एक्टिंग है उसके अंदर। इसका मतलब जब शक्ति मनुष्य को भ्रष्ट कर रही है, उसकी पावर जो है वो मनुष्य को भ्रष्ट कर रही है, उसका मतलब क्या है? एक्टिंग है एक प्रकार से ये। तो आपको एक्टन आराम से इसको याद कर सकते हो, ये थोड़ी सी हिंट मिल जाती है आपको। तो आपको अगर रिपब्लिक का सबसे महत्वपूर्ण विषय किससे संबंधित है? जो रिपब्लिक है, रिपब्लिक क्या है? तो आपको रिपब्लिक एक आ, किसके द्वारा है? तो आपको प्लूटो के द्वारा लिखा हुआ एक राजनीतिक ग्रंथ हो जाता है। तो हमसे पूछ रखा है प्लूटो का सबसे महत्वपूर्ण विषय क्या है? तो भाई ये न्याय से संबंधित है। कैसा है? न्याय संबंधी अवधारणा यहाँ पर देखने को मिल जाती है। न्याय सिद्धांत भी किसने? प्लूटो के अनुसार। अगली बात करते हैं, प्लेटो के शिक्षा सिद्धांत में उच्च शिक्षा प्रारंभ होती है। अब ये उच्च शिक्षा प्रारंभ कितने वर्ष में होती है ये आपको बताना है। तो प्लेटो की शिक्षा सिद्धांत के अनुसार जो उच्च शिक्षा है वो कब तक हासिल कर लेनी चाहिए? तो आपको कब से प्रारंभ होती है? तो वह होती है तीस वर्ष से या चालीस वर्ष से। एक बार इसको देखेंगे, तीस वर्ष से या फिर चालीस वर्ष से। तो आंसर क्या हो जाएगा? तीस वर्ष ही होगा। कौन सा होगा? तीस वर्ष ही होगा। ठीक है, अगले बात करते हैं, शिक्षा मानसिक व्याधि को दूर करने का मानसिक उपचार है। शिक्षा मानसिक व्याधि को दूर करने का मानसिक उपचार है, यह कथन किसका है ये बताना है। तो ये कथन किसका है? शिक्षा मानसिक व्याधि को दूर करने का मानसिक उपचार है। तो हमने मस्तिष्क के बारे में पढ़ा था भाई, हाँ जी पढ़ा था। किसके बारे में पढ़ा था? तो आपको प्लूटो के बारे में पढ़ा था। तो प्लूटो यहाँ पर क्या हो जाएंगे? बिल्कुल सही आंसर हो जाएंगे। थोड़ी सी हिंट आपको मिली। अगले बात करते हैं, रिपब्लिक राजनीतिक शास्त्र का ग्रंथ नहीं वरन शिक्षा पर कभी भी ना लिखा गया सर्वश्रेष्ठ ग्रंथ है, ये कथन किसका है? बताओ ये कथन किसका हो जाता है? तो ये कथन है रूसो का। किसका है? रूसो का हो जाता है। एक बार दोबारा पढ़ेंगे, रिपब्लिक राजनीतिक शास्त्र का वह ग्रंथ नहीं, वह ग्रंथ नहीं है वरन शिक्षा पर कभी भी ना लिखा गया एक सर्वश्रेष्ठ ग्रंथ है। ये बात कह दी रूसो ने, तो वो गए रूट, है ना, रिपब्लिक। प्लूटो क्या गया? रूट। तो इस प्रकार से पहले भी हमने हिंट हिंट बनाई थी ट्रिक की, तो वो हो जाएंगे रूस। ठीक है, अगले बढ़ते हैं। तो इसके बाद कहते हैं, शक्तिशाली का हित साधन ही न्याय है, निम्न में से किसकी अवधारणा है? शक्तिशाली का हित, शक्तिशाली की हित, हित मतलब क्या है? उसकी तरफ हो जाना। शक्तिशाली का हित ही उसका न्याय है। इस बात करते हैं, ये जो कथन है वो किसकी अवधारणा है, ये बताना है आपके लिए।
तो किसकी है? ये सिफेलस की है। किसकी है? ये सिफेलस की अवधारणा आपको देखने को मिल जाती है। अगली बात करते हैं, यहाँ रखा है ऑन द लॉ के लेखक कौन है भाई? ऑन द लॉ के लेखक कौन है? लॉ। लॉ क्या है? एक प्रकार से लॉ है। तो लॉ क्या हो जाएगा? लॉ जाए यहाँ पे मिलेगा केस, लॉ और केस। तो क्रिसियस, क्रिसिपस आपको देखने को मिल जाते हैं, लॉ और केस क्रिसिपस, ऐसे इसको याद कर सकते हैं। अगले बात करते हैं प्लूटो का सबसे प्रमुख संवाद कौन सा हो जाता है? प्लूटो के अनुसार सबसे प्रमुख जो पुस्तक है वो कौन सी हो जाती है, या फिर निम्नलिखित में से कौन संपूर्ण मानव जीवन दर्शन की रचना मानी गई है वो बताना है। तो वो कौन सी हो जाती है? आपको अगर रिपब्लिक हो जाती है, प्लूटो की कौन सी रिपब्लिक हो जाती है। ठीक है, अगले बात कर लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन तुम्हारा, प्लूटो की शिक्षा व्यवस्था में सर्वाधिक महत्व स्थान किसका देखने को मिल जाता है? जो प्लूटो की हमने देखा था, लूटेंगे तो क्या करेंगे, आपको गणित भाई गणित लगाएंगे फिर तो, है ना, जब लूटेंगे तो उसका लेखा जोखा करेंगे भाई, गणित लगाएंगे कितना लूटा। तो इस प्रकार से आपके गणित से संबंधित हैं, ऐसी हमने ट्रिक पहली बना रखी है। अगली बात करते हैं, न्याय भय की शिशु है, ये किसका कथन है ये बताना है। चलो भाई, तो बात करते हैं न्याय भय की शिशु है, ये कथन किसका हो जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कथन है भी। तो आपको ये है ग्लाउकन का, किसका है? ग्लाउकन का आपको देखने को मिलेगा। कैसे याद करेंगे? शिशु, अब शिशु क्या होता है? छोटा बच्चा होता है। तो यहाँ पर देखो लाउकन मतलब वो लोक लोक कर क्या करता है, खेलता है ना। तो लाउकन आप इस प्रकार से याद कर सकते हो कि न्याय भय की शिशु है। ये शिशु आप जैसे मिले तो आपको लाउकन देख लेना है, आराम से आंसर आएगा ग्लाउकन। ठीक है, अगली बात कर लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है तुम्हारा, नागरिकों में कर्तव्य भावना ही राज्य का न्याय सिद्धांत है, ये किसने लिखा है? नागरिकों के, नागरिकों में कर्तव्य भावना ही राज्य का न्याय सिद्धांत है, ये कथन किसका है? तो ये कथन न्याय सिद्धांत किसका है? आपको के प्लूटो का है। किसका है? प्लूटो का है। अगले बात करते हैं, प्लेटो के न्याय सिद्धांत को स्पष्ट करते हुए किस विद्वान ने कहा है कि मेरा स्थान और उसके कर्तव्य यही न्याय है। मेरा स्थान है और उसके कर्तव्य यही क्या है? न्याय है। तो ये कथन किसके हैं? आपको कैटलिन के हैं। हमने स्थान पहले भी देखा था ना, हाँ देखा था भी। कैट कहाँ पे? स्टेलिन, है ना, कैटलिन, कैटलिन हमने देखा था कहाँ पर? स्थान से संबंधित। तो मेरा स्थान उसके कर्तव्य यही न्याय है, ये किसका है? कैटलिन का है। पहले भी इसको पढ़ चुके हैं हम। अगले बात करते हैं, यदि प्लेटो आज जीवित होते तो वे आधुनिक साम्यवादी से भी प्रबल साम्यवादी होते, निम्न में से किसका कथन है?
तो ये कथन किसका है? आपको के फोस्टर का है। किसका है? फॉस्टर का हो जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वो कह रहे हैं पहले से भी और क्या होते, प्रबल हो जाते, फास्ट हो जाते, तो फॉस्टर हो जाते, ऐसे आप इसको याद कर सकते हो। अगले बात करते हैं प्लूटो का साम्यवाद था। प्लूटो का साम्यवाद कैसा था बताओ? प्लूटो का जो साम्यवाद था वो कैसा था? केवल अभिभावक वर्ग के लिए था क्या? हाँ जी, केवल अभिभावक वर्ग के लिए था। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला। प्लूटो का साम्यवाद कैसा था? तो केवल अभिभावक वर्ग के लिए हो जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगले बात करते हैं साम्यवाद का सिद्धांत किसने दिया? जो साम्यवाद है वेरी इंपॉर्टेंट है, साम्यवाद का सिद्धांत किसने दिया था? तो अभी हमने पढ़ा था किसके बारे में? प्लूटो के बारे में। तो साम्यवाद का सिद्धांत कौन देंगे? आप कहोगे प्लूटो देंगे। ऐसे भी हमने याद किया था कि लूटो लूटेंगे कब? आप कहोगे शाम को। तो साम्यवाद का सिद्धांत कौन देंगे? प्लेटो देंगे। अगले बात करते हैं अरस्तु के संबंध में कौन सा कथन अधिक सत्य प्रतीत होता है? तो अरस्तु के अनुसार बताओ सबसे ज्यादा सत्य कौन सा देखने को मिलेगा? ठीक है, वह कौन सा हो जाता है? तो आपको कि वह वह यथार्थवादी विचारक थे। वो कैसे थे? वह यथार्थवादी विचारक थे। आपको फांसना है दिमाग में, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि अरस्तु के संबंध में कौन सा सबसे अधिक सत्य है? तो वह वह यथार्थवादी विचारक थे। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगले बात करते हैं, नीति शास्त्र को राजनीतिक शास्त्र से सब सर्वप्रथम पृथक करने का प्रयास किया था, किसने किया था ये बताना है। यहाँ देखा है नीति शास्त्र को राजनीतिक शास्त्र से पृथक करने का प्रयास। देखो देखो नीति शास्त्र अलग है और राजनीतिक शास्त्र क्या है, अलग है। तो ये कौन करेंगे? आप कहोगे अरस्तु करेंगे, यही सबसे महान है। अगली बात करते हैं, अरस्तु को सर्वप्रथम राजनीतिक वैज्ञानिक कहा था, किसने कहा था भाई? अरस्तु को सबसे पहले राजनीतिक वैज्ञानिक किसने कहा था? तो आपको कौन कह सकते हैं ऐसे? तो भाई जो पृथक कर लेंगे, जो पृथक कर लेंगे वही तो कहेंगे। तो पृथक किसने किया था? आपको के मैक्सी ने किया था प्लूटो और अरस्तु को पृथक, है ना, इसको हम पहले ही पढ़ चुके हैं। अगले बात कहते हैं तो अरस्तु को सर्वप्रथम राजनीतिक वैज्ञानिक किसने कहा? तो वो कहेंगे कौन? जो पृथक कर लेंगे एक दूसरे को, तो वो कहेंगे मैक्सी। अगले बात करते हैं स्वर्णित मध्यम मार्ग की धारणा है, जो स्वर्णिम मध्यम मार्ग की धारणा है वो किसने अपनाई थी ये बताना है। चलो भाई, तो स्वर्णिम मध्यम मार्ग की जो अवधारणा है वो अपनाई थी किसने? अरस्तु ने। किसने? अरस्तु ने अपनाई थी, तो राइट आंसर रहेगा अरस्तु। अगला है तुम्हारा, एक समय में या तो हम प्लेटो के अनुयायी हो सकते हैं या तो अरस्तु के, हम पहले पढ़ चुके हैं, या तो हम रहेंगे प्लेटो के या तो हम रहेंगे अरस्तु के। ये बात किसने की? पृथक होने का, भाई मिक्स नहीं होंगे, तो मिक्स नहीं रहेंगे तो क्या रहेंगे? पृथक रहेंगे, तो मैक्सी ने कही थी। ये दूसरी बार क्वेश्चन आ गया। अगली बात करते हैं अरस्तु के संबंध में क्या कथन, आ, यह कथन है कि उसके दार्शनिक लेखन का प्रत्येक पृष्ठ प्लेटो के साथ संबंध का साक्षी है, ये किसका कथन है ये बताना है, ये किसका कथन है? तो आपको के ये देखा है तुम्हारा संबंध का साक्षी है, जब कभी सा से संबंध सा से साक्षी, तो आपको सेवाइन देख लेना है, आराम से आंसर आपका बिल्कुल राइट रहेगा। कौन सा रहेगा? सेवाइन यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर होगा। अगले बात करते हैं राजनीतिक शास्त्र का पिता कौन कहलाता है? जो राजनीतिक शास्त्र हैं उनके पिता कौन है? तो वह हो जाएंगे अरस्तु। कौन हो जाएंगे? राजनीतिक शास्त्र के पिता हो जाएंगे अरस्तु। अगले है मैक्सी के अनुसार कौन सर्वप्रथम महान राजनीतिक शास्त्री था? तो मैक्सी के अनुसार कौन है? अभी पढ़ा है हमने बुक, कौन थे? अरस्तु थे। कौन थे? अरस्तु थे महान, ठीक है। अगले बात करते हैं अरस्तु का जन्म कब हुआ था? भाई वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अरस्तु का जन्म कब हुआ था? बताओ भी आंसर क्या हो जाएगा, अरस्तु का जन्म कब हुआ था? आपको इनका जन्म हुआ था तीन सौ चौरासी में। कब हुआ था? तीन सौ चौरासी में अरस्तु का जन्म हुआ था, ठीक है। चलो अभी अगले बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तीन सौ चौरासी में। यहाँ देखा है पॉलिटिक्स को राजनीतिक के क्षेत्र में आपको के मैग्नम है ना, मैग्नम ओप्स, मैग्नम ओप्स किसने कहा है ये बताना। मैग्नम ओप्स किसने कहा है? पॉलिटिक्स को राजनीतिक के क्षेत्र में मैग्न, मैग्नम ओप्स किसने कहा है ये बताओ, आंसर क्या रहेगा अभी। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला, है ना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है। तो वह किसने कहा है? आपको के वार करने कहा है। किसने कहा है? वार करने ये कहा है, इसका आंसर ये रहने वाला है। अगले बात करते हैं अरस्तु में जो प्रस्तुत नहीं है, अरस्तु में जो प्रस्तुत नहीं है वह है उसका मानव जीवन की कुल्हाड़ी से दो भागों में काट डालना। निम्न में से ये कथन किसका है? बताओ भाई, ये कथन किसका हो जाता है? तो ऐसे याद करो, कुल्हाड़ी से काटने की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? रॉस। जब काटेगा तो कोई बंदा रोएगा भी, तो यहाँ पर रॉस, प्रोफेसर रॉस को, किसको? प्रोफेसर रॉस को, ऐसे आप इसको याद कर सकते हैं। अगले बात करते हैं अरस्तु को अकादमी का मस्तिष्क या शरीर शरीरधारी बुद्धिमत्ता किसने कहा है? अरस्तु को, अरस्तु को अकादमी का मस्तिष्क कह दिया, और बात करते हैं या उनको शरीरधारी बुद्धिमत्ता कह दिया। बताओ ये बात किसने कही थी?
ये बात कौन कह सकते हैं? आप कहोगे अरस्तु के गुरु कहेंगे। कौन कहेंगे? अरस्तु के गुरु कह देंगे। उनका नाम था प्लेटो। कौन था? अरस्तु के गुरु ने कहा था प्लेटो ने। ठीक है, अगली बात करते हैं। यहाँ देखा है प्लेटो का साम्यवाद आध्यात्मिक बुराइयों का भौतिक निदान है, ये कथन किसने कह दिया? कि प्लेटो का जो साम्यवाद है वो आध्यात्मिक बुराइयों का, किनका? आध्यात्मिक बुराइयों का भौतिक निदान है, ये बात किसने कह दी? तो ये बात कह दी अरस्तु ने। किसने ये बात कह दी भाई? अरस्तु ने। अगले बात करते हैं, यहाँ देखेंगे या तो हम प्लेटो के अनुयायी हैं या अरस्तु के, तो बात करते हैं ये बात कह दी मैक्सी ने। ठीक है, अगला है किस राजनीतिक विचारक को प्रथम आधुनिक राजनीतिक चिंतन होने का श्रेय प्राप्त है? तो प्रथम राजनीतिक चिंतन कौन है ये बताना है। यहाँ पर बात करते हैं राजनीतिक विज्ञान के जनक कौन है, है ना, चिंतक कौन है और जनक कौन है। तो आप सभी को पता है किस राजनीतिक विचारक को प्रथम आधुनिक राजनीतिक चिंतक, उसने प्रथम लगा दिया, क्या लगा दिया? प्रथम लगा दिया। और यहाँ पर भी क्या है, राजनीतिक विज्ञान के जनक, जब प्रथम लगा दिया तो कहाँ की ओर पहुंच जाएंगे? अरस्तु की ओर पहुंच जाएंगे। और सेकंड के अनुसार तो आराम से आप जा ही सकते हो अरस्तु की ओर। अगली बात करते हैं, प्लेटो की शिक्षा योजना अनेक दृष्टियों से स्पष्ट या आधुनिक लगती है, ये कथन किसका है ये बताना। तो प्लेटो के शिक्षा योजना अनेक दृष्टियों से स्पष्ट या आधुनिक लगती है, ये बात किसने कह दी? ये बात कह दी मैक्सी ने। क्या कह दी? ये बात कह दी भाई मैक्सी ने। ठीक है, अगले बात करते हैं, प्लेटो के संपत्ति विषयक साम्यवाद का उद्देश्य है। जो प्लेटो के संपत्ति विषयक साम्यवाद है उसका उद्देश्य क्या है? तो उसका उद्देश्य है राजनीतिक, क्योंकि प्लेटो किससे हैं? तो आपको राजनीति संबंधित हैं, तो राजनीतिक यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर रहेगा। अगले बात करते हैं, परिवारों के उन्मूलन का दिन राज्य एक राज्य की एकता का महान दिन होगा। परिवारों के उन्मूलन का एक दिन का जो दिन राज्य की एकता का महान दिन होगा, ये कथन किसका है? तो परिवारों के उन्मूलन का दिन राज्य की एकता का महान दिन होगा, तो ये कथन है प्लेटो का। किसका है? ये कथन है प्लेटो का। अगले है प्लेटो के अनुसार प्रबंध के सॉरी प्लेटो के अनुसार प्रजनन के लिए चुने जाने वाले पुरुषों की अवस्था होनी चाहिए, कितनी होनी चाहिए बताना। तो बात करते हैं पुरुषों की जो अवस्था है वो कितनी होनी चाहिए। हमने कहा पासे प्लेटो, पासे पुरुषों, पासे 25, पासे 55, तो बिल्कुल याद रहेगा 25 से 55 वर्ष होनी। अगला है प्रजनन हेतु चयनित स्त्रियों की आयु कितनी होनी चाहिए। प्रजनन हेतु स्त्री की जो आयु है वह कितनी होनी चाहिए? तो 20 से 40 वर्ष होनी चाहिए। किससे? 20 से 40 वर्ष होनी चाहिए। और पुरुषों की कितनी होनी चाहिए? 25 से 55 वर्ष होनी चाहिए। कितनी? 25 से 55 वर्ष होनी चाहिए। स्त्रियों की 20 से 40 वर्ष होनी चाहिए।
अगला है तुम्हारा, निम्न में से कौन सा दार्शनिक शासक का गुण नहीं है, ये बताओ भाई। निम्न में से कौन सा दार्शनिक शासक का गुण नहीं है, इसको आपको ध्यान रखना है, नहीं है। तो वह कौन सा है? आपको पहला है न्याय का प्रेमी होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए। विवेक का प्रेमी होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए। निस्वार्थी होना चाहिए, बिल्कुल स्वार्थ उसके अंदर नहीं होना चाहिए। वह क्रोधी नहीं होना चाहिए, यही बिल्कुल अलग हो जाता है। राजा को क्रोधी होना चाहिए क्या? राजा को क्रोधी नहीं होना चाहिए। अगली बात करते हैं, दास की सजीव साधन माना जाता है। जो दास को सजीव साधन मानते हैं वो कौन मानते हैं, ये बता। दास को सजीव साधन कौन मानते हैं, तो वह कौन है? आपको के दास को जो सजीव साधन साधन मानते हैं वो मानते हैं अरस्तु। कौन मानते हैं? अरस्तु मानते हैं। आंसर रहेगा अरस्तु। अगला है क्वेश्चन दे रखा तुम्हारा, स्त्री पुरुष था स्वामी एवं दास के योग से जो समूह बनता है वही परिवार है, ये कथन किसका है? तो मैंने कहा ना, स्त्री पुरुष अथवा स्वामी दास के योग से जो समूह बनता है वही परिवार है, तो ये बात कह दी अरस्तु ने। किसने कह दी? अरस्तु ने कह दी। 99% जब परिवार आएगा तो अरस्तु आपको देखने को मिलेगा। अगले बात करते हैं, राज्य एक स्वाभाविक समुदाय है, ये कहा है। राज्य एक स्वाभाविक समुदाय है, ये बात किसने कह दी? तो राज्य एक स्वाभाविक समुदाय है, ये बात अरस्तु ने कही। किसने कही? ये बात अरस्तु ने कही। अगला है क्वेश्चन तुम्हारा, अरस्तु ने सहवास के लिए स्त्री और पुरुष की आयु में अंत, आयु में कितना अंतर उचित माना? कितना अंतर जो है वो उचित माना है, तो वह कितना अंतर है आपको कि 20 वर्ष का जो अंतर है वो उचित माना है। कितना? 20 वर्ष का अंतर जो है वह उचित माना है। तो इस प्रकार से आपकी यूनिट होती है वन खत्म। कौन सी यूनिट नंबर जो वन होती है वो आपकी खत्म होती है। तो बाकी हम कल देखेंगे कौन सी यूनिट नंबर सेकंड। कल क्या देखेंगे? यूनिट नंबर सेकंड को कवर करेंगे। तो आज क्या करेंगे, आज आप इस वीडियो को कम से कम दो से तीन बार देखेंगे, तो आपको जो भी ट्रिकें बताई गई हैं सारी ट्रिकें आपके माइंड में घूम जाएं। पहली बार क्या करना है, बहुत धैर्य से बहुत आराम से आपको सुनना है, हर ट्रिक को फॉलो कर करवाते हुए चलना है पहली बार। दूसरी बार में टू की स्पीड में बढ़ा देना है। तीसरी बार में आप डायरेक्टली क्या करें, डायरेक्टली फुल स्पीड बढ़ा दें और फटाफट एक बार क्या करें, रिवाइज कर लें, जो कि आपको एग्जाम के टाइम आपको सारा के सारा याद हो जाएगा। और जैसे ही आप लगाओगे क्वेश्चन पेपर तुरंत आपको वही ट्रिकें याद हो जाएगी। ठीक है, तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को कर देना सब्सक्राइब। ट्रिक बनाने में बहुत मेहनत लगती है, ठीक है, आप समझ सकते हो हर चीज़ का हिंट निकालना, कहाँ से क्या निकलेगी, तो हर चीज़ को सीखना पड़ता है। ठीक है, तो वही आपको बताया जाता है, इसलिए समय लगता है वीडियो बनाने में। तो आप क्या करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, चैनल को कर देंगे सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में जल्द ही मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।